आपने बड़े बड़े चौराहों पर रेड लाइट तो देखी होगी। क्या आप जानते हैं दुनिया की पहली ट्रैफिक लाइट कब और कहां लगी? आइए हम आपको बताते हैं। इन सिग्नलों को चौराहों पर ट्रैफिक को कंट्रोल करने के लिए लगाया जाता है। दरअसल 5 अगस्त 1914 को अमेरिका के क्लीवलैंड में दुनिया की सबसे पहली इलेक्ट्रॉनिक ट्रैफिक लाइट को लगाया गया था। इसमें लाल और हरे रंग के साथ एक बज्जर भी होता था जो सिग्नल बदलने से पहले संकेत देता था। शुरुआत में इसमें दो ही रंग होते थे। साल 1920 में इसमें पीला रंग भी जोड़ा गया। वहीं भारत में सबसे पहले ट्रैफिक लाइट का इस्तेमाल उन्नीस सौ तिरपन में चेन्नई शहर में लगाया गया था। इंसान अपनी पलकें झपकाए बिना एक मिनट से ज्यादा बिना नहीं रह सकता। इंसान अपनी आंखों को बार बार झपकाता रहता है। हमारे लिए ये बिल्कुल आम बात है। हालांकि इस धरती पर एक ऐसा जीव भी है जिसकी आंखें हमेशा खुली रहती हैं। वो अपनी पलकें कभी भी बंद ही नहीं कर सकता। सोते वक्त भी उसकी पलकें बंद नहीं होती। क्या आप उस जीव के बारे में जानते हैं? ये जीव हमारे आसपास ही रहता है। दरअसल वो जीव मछली है जो अपनी पलकें कभी नहीं झपकाती। दरअसल मछलियों की पलकें ही नहीं होती, इसलिए वे अपनी आंखें बंद नहीं कर सकती। उनकी नींद का पैटर्न भी हमसे बहुत अलग होता है। दुनिया में कई खतरनाक बम हैं, लेकिन उनमें से कुछ सबसे खतरनाक हैं, जिनके बारे में हम आज जानेंगे। सार बॉम्ब यह अब तक बनाया गया सबसे शक्तिशाली परमाणु बम है। इसे सोवियत संघ ने 1961 में बनाया था। इसकी विस्फोटक क्षमता 50 मेगाटन टीएनटी के बराबर थी, जो हिरोशिमा पर गिराए गए परमाणु बम से लगभग 3300 गुना अधिक है। यह एक अमेरिकी हाइड्रोजन बम है, जिसकी विस्फोटक क्षमता 1.2 मेगाटन टीएनटी के बराबर है। डब्ल्यू अठासी यह एक और अमेरिकी हाइड्रोजन बम है, जिसकी विस्फोटक क्षमता 475 किलोटन टीएनटी के बराबर है। ये तीनों बम अत्यधिक विनाशकारी हैं और उनके उपयोग से व्यापक तबाही हो सकती है। आज के समय में आप तरह तरह की सब्जियां खाते हैं। क्या आपको पता है दुनिया में सबसे पहले कौन सी सब्जी उगाई गई थी? इसका सटीक उत्तर देना मुश्किल है, क्योंकि विभिन्न स्रोतों में इसकी अलग अलग जानकारी मिलती है। हालांकि कुछ सब्जियां ऐसी हैं जिन्हें मानव इतिहास में सबसे पहले खेती की जाने वाली फसलों में से माना जाता है। इनमें से सबसे पहले मटर आती है। मटर को लगभग 10 साल पहले उगाया गया था। ये सब्जी प्रोटीन का एक अच्छा स्रोत है। इसे मानव सभ्यता के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने का श्रेय दिया जाता है। इसके अलावा अन्य फसलें जैसे कि दालें, गेहूं आदि भी प्राचीन काल में उगाए जाते थे। क्या आपको पता है दुनिया में सबसे बड़ा कंटेनर जहाज कौन सा है जो अपने वजन से कई गुना वजन उठा सकता है? चलिए तो इस वीडियो से जानते हैं। दुनिया का सबसे बड़ा कंटेनर जहाज का नाम एमएससी इरिना है। इसकी क्षमता 24,346 टीईयू है। इस जहाज की लंबाई 399.9 मीटर है और चौड़ाई 61.3 मीटर है। इसे यांगजी शिनफू शिप बिल्डिंग ने बनाया है। इसकी पहली यात्रा अप्रैल 2023 में चीन के ग्वांगझोउ बंदरगाह से हुई थी।
आप में से कितने लोगों को पता है जो सब्जी हम खाते हैं वो वेजिटेबल इंडियन है या नहीं? आपको बता दूं, आलू, टमाटर और मिर्च ये सब साउथ अमेरिका में उत्पन्न हुई। जब पुर्तगाली इंडिया आए तब इन सबको अपने साथ लाए थे। भिंडी भी इंडियन नहीं है, ये अफ्रीका से यह आई है। इजिप्ट के बंटू ट्राइब्स इसे इंडिया लेकर आए थे। गाजर आया अफगानिस्तान और ईरान से। शिमला मिर्च उत्पन्न हुई अमेरिका में। आप बताओ आपके ये पर कौन सी सब्जी उगाई जाती है? हम में से बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो भूत प्रेतों का नाम सुनते ही डर जाते हैं। कभी आपने सोचा है कि जिस शब्द से हम इतना डरते हैं वो आखिर आया कहाँ से है? अगर आपसे कोई इसके बारे में पूछने लग जाए तो आप लोग सोच में पड़ जाएंगे। आज हम आपको इसी शब्द के Hindi और अंग्रेजी शब्द का मतलब बताएंगे। हमारे देश के ज्यादातर हिस्सों में भूत शब्द का इस्तेमाल एक ऐसे प्राणी के लिए होता है जिसकी मृत्यु हो चुकी हो। भूत एक संस्कृत शब्द है जिसका अर्थ होता है बीत जाना होता है। इंग्लिश में भूत प्रेत को गोस्ट कहा जाता है। ये शब्द इंग्लिश का जरूर है, लेकिन ये पुरानी इंग्लिश में गैस्ट था, जिसका मतलब डरना होता था। बाद में इसे बदलकर गोस्ट बना दिया, जिसे भूतों के लिए इस्तेमाल करते हैं ऐसे लोग जो अचानक गायब हो जाते हों। क्या आप उस देश के बारे में जानते हैं जहां पर दुनिया के सबसे ज्यादा ट्रैक्टर हैं? आप सभी लोग जानते हैं कि ट्रैक्टर का इस्तेमाल ज्यादातर किसान लोग ही करते हैं, जिसकी मदद से वो अपने खेतों में अनाज उगाते हैं। आप सबको बता दूं, भारत वह देश है जहां पर दुनिया के सबसे ज्यादा ट्रैक्टर है। 2016 में भारत दुनिया का सबसे बड़ा ट्रैक्टर निर्माण देश था। उस समय 50% ट्रैक्टर का निर्माण करने वाला देश भारत था। दुनिया का सबसे भाग्यशाली व्यक्ति जो कि कई एक्सीडेंट्स के बाद भी जिंदा बच गया था, कौन है वो व्यक्ति? उस व्यक्ति का नाम फ्रैन सेलाक था। वो क्रोएशियाई देश में रहता था जो कि दक्षिण यूरोप में स्थित है, जो अपने अविश्वसनीय भाग्य के लिए प्रसिद्ध हुआ था। वो कई प्रकार के एक्सीडेंट से जिंदा बचा था। वह एक रेल दुर्घटना, एक विमान दुर्घटना, एक कार दुर्घटना, एक बस दुर्घटना, इन सब के बाद हर बार सुरक्षित बच जाता था। अपने अविश्वसनीय भाग्य के अलावा उन्होंने 2003 में एक मिलियन की लॉटरी भी जीती। इन सभी के कारण सेलाक को इस दुनिया का सबसे भाग्यशाली आदमी कहा जाता था। उसकी मृत्यु 2016 में हो गई थी। क्या शार्क एक खतरनाक जीव है? वो किसी इंसान की जान भी ले सकती है। आप सभी लोगों ने मूवीज में शार्क तो देखी होगी। मूवीज में उन्हें बहुत ही खतरनाक दिखाया जाता है कि ये इंसानों का शिकार कर रही है, लेकिन असल में ऐसा नहीं है। आप सभी को बता दूं, शार्क दिखने में भले ही विशालकाय हो, इसे देखकर हर किसी को डर लगने लगता है कि कहीं ये हमला ना कर दे, लेकिन यह इतनी खतरनाक नहीं होती। ऐसा आपने बहुत ही कम सुन होगा कि शार्क ने किसी इंसान पर हमला किया। अगर शार्क हमला करती है तो उसके हमले से एक साल में औसतन छह से सात इंसानों की मौत होती है। साल 2014 में शार्क के हमले में महज तीन इंसानों की मौत हुई थी।